इंडिया जहां पर इसको घंती नजर से देखती है क्या इंडिया की दिमाग में भी कुछ परिवर्तन आएगा परिवर्तन आएगा और वोग कुछ अच्छा स्टिप लेंगे इन न्यू यॉर्क स्टॉप एक्षेंज को देखने के बाद बैक देखने के बाद इस विडियो में अचली बताना चाहता हूं कि इतना इंपॉर्ट के ओं है क्यों इतना सब लोग बात कर रहे है और बादेविए डिसाइड हो गया है देट फाइनली देट फाइनली देट्वेल्ट आफ देसेंबर को ये फाइनली स्टार्ट हो जवाला है मैंने अभी तक बिटकोईन प्राइस में कुछ मोमिट नहीं देखा है इन्होंने कर जो है डिकलर किया है कि डेट भी है डेट बट इस विडियो में बताना चाहता हूं कि इतना बड़ा इंपॉर्टन्स क्यों दिया जा रहा है बैक को और क्यों मैं बुल रहा है कि पॉसिबिल्टी है या फिर क्यों बिटकोईन का प्राइस कुछ पॉसिटिव जाने के पॉसिबिल्टी जादा है तो सथक्षब च रहता है कि बेतर है कि दनीक फिलेट अफ़रां ये वे फेर फोस प्राइब इतलraw में जोश्किनल而已 कई बेसे पॉसिबिल्कूर बड़ा नहींक है współ जो उने बार्द अपको बताना चाहता हूं और कि निव बटभिनिंग इसके लिएária कि लोश़्ट बड़ 2009 Bitcoin को invention हुआ था जब लोगों ने स्टार्ट किया था तो लोग criminal activities सुचते थे कुछ value नहीं है काफी लोग सुचते थे कि यह फाल्त गिरी है यहां पर कुछ ऐसा होने वाला नहीं है दोगी है। यह चारभ सार्य जबस मीचल नहीं इन्फेट इगरर विश्वास किया मैंने प्रम अभी तक रूटेल मैं अब ड हमां होने सबसे बड़ा New York Stock Exchange, सबसे बड़ा Stock Exchange जो Wall Street का माना जाता है, जो company है, इंटर कॉंटिनेंटल एक्षेंज बोलते हैं, जिसका वर्थ 42 बिलियंड डॉलर है, मिलियंस ओफ पीपल आ ट्रेडिंग, New York Stock Exchange खुद मेरे मानना यह है कि New York Stock Exchange खुद यह जो ट्रेडिंग चालू करने व हो गया, अब जो उनके CEO है, वो Kelly Lofer है, वाइफ ऑफ जेफ स्प्रेचर, बेसिकली जो CEO है बैक के, वो लीरी है Kelly, और शी इस बेसिकली जो कपल आप देख रहे हो है, यह founders है, New York Stock Exchange के, जो parent company है, ICE के, और इन में से एक बंदी, जो बंदब उसकी wife है, वो खुद हेंड करने जा रही है, बैक को, तो यह बहुत है बड़ा न्यूस है, सेकिर्ली, अभी आपके दिमाग में ही खयाल तो आया होगा, कि मतलब यह लोग New York Stock Exchange, traditional market के player के बंदे, अभी digital currency में कैसे गोश रहे है, कुछ तो experience होगा उनके पास, या किसका साहरा ले रहे, मैं बता दो कि यहाँ पे employee थे coinbase के, आप सोच लो, इतने पुराने employee थे, मतलब जब से coinbase start हुआ, जब से Adam White coinbase के थे, और वहाँ से यहाँ से पुरा expertise बैक ले रहा है, कि कैसे start करना है, कैसे digital currency में deal करना है, कैसे institutional investor को deal करना है, तो यह बंदा जो है, बहुत important role play करने वाला है, along with the CEO, जिससे मैंने बता trading, जो सबसे बड़ी unlike different चीज़ इस बार यह है, कि यह normal Bitcoin futures trading नहीं है, जो CME, CBOE group कर रहे थे last year, this time, यह physical delivery of Bitcoin, आप गोलोगे physical Bitcoin थो होता नहीं है, digital होता है, yes, digital होता है, बद इस बार transaction होगा, मतलब जब भी handover हो रहा है Bitcoin futures का, तो basically transaction होगा, actual Bitcoin transaction take place करेगा, जैसे हम दोनों की ब transaction करते हो, तो एक transaction place actually होता है, खाली promise नहीं होता, तो इस बार actual delivery of Bitcoin की physical delivery होगे, अभी देख लेते हैं, कल इन्होंने documents निकाला था, आप देख लेते हैं, नोटेस, October 22nd, और कल का है यह, backed Bitcoin USDA daily futures contract to begin trading on December 12, 2018, इसका मैं लिंक डाल दूगा description में, तो यहां पे देख सेल प्योंगे physically settled daily futures contract for Bitcoin held in IC's digital asset warehouse, इनका trading hours है, 8pm to 6pm, this is trading hours for Bitcoin futures training, obviously Bitcoin 24-7 training होता है, यह इनकी official website है, जहां पे इनों detail से बताया है कि Bitcoin futures क्या है, और मुझे ऐसा महीं लगता है कि सिर्फ Bitcoin futures training है, सिर्फ एक product है, मेरी थाल से इसके अलावा भी और भी financial products, यह लोग trade करना, start करेंगे Bitcoin futures के बाद, so overall, it's a very good news, and the finding, the date has been confirmed, 12th of December, which I see as a very big moment into cryptocurrency, और यह मैंने actually tweet भी किया था कि आज काफी लोग price को देखते हैं, market cap को देखते हैं, लिकिन जो real चीज लोगो देखना चाहिए, वो रीली देखना चाहिए किया adoption, मतलब institution investor कितने bullish है, volume कितना हो रहा है, wallets कितने हो रहे, transactions कितने हो रहे, और लोग कितने नए लोग start कर रहे, Bitcoin crypto में, नए development कितने हो रहे, यह बहुत जादा important है, that's just the price, price is just side effect, मुझे पता है, आज कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, पर I'm sure eventually future में, इन सब का आसर price पही किनने वाला है, और है नहीं नहीं पे, कुछ परिवर्तन आएगा, policy makers के परिवर्तन आएगा, और और लोग कुछ अच्छा step लेंगे, यह new york stop exchange को देखने के बाद, बैक देखने के बाद, अपनों opinion definitely जालने ना, comment में, as always thank you so much for watching, like, comment, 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 comment and comment